है हेलो गाइज वेलकम तो एम्टेक वाइरल एम्टेक वाइरल में आपका एक पर फिर से स्वागत है और जैसा मैंने प्रामिस किया था कि मैं आपके लिए एक बहुत ही फ्रेश संथिंग न्यू कहके एक वीडियो लाने वाला हूं तो तो देट इस नॉट सिंगल वीडियो देट विल बी सम अ ओ और देन वन वीडियो ऑबिसली और जो हम करने वाले हैं यह काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है विकाल मैंने कहा है की संथिंग न्यू है तो देट बेट मिन्स कि वो मेरे चैनल पर भी न्यू है और वह एक्चुली में भी न्यू है इन दी मार्के जूझाँगा जिसमें से कुछ टेकनुलोजी जो मोड्य रिलेटि रिलेटिट है कुछ ऐसी है जो वेब रिलेटिटेह और कुछ हैसी है जो बैकेंड से रिलेटिड है इसके लावा जो कुछ जो अलग भचेैंगी वह मिसलेनियस है यानि जो मिक्स्चर है सबका तो सबसे पहले आज बात करने वाले हैं यह जो series of video है यह जो series है यह है mobile app development की इसके लावा में एक और series जो है कि वो create करूँगा वो होगी web development की और इसके लावा जो भी मैं करूँगा वो मिसलेने से stuff होगा तो यह जो introduction video है यह है जिसमें बात करने वाला हूं flutter की तो यह मैं आपको सकते हो हाला कि आप देख सकते हो कि जो यह project है वो अभी alpha stage पर है but believe me it is more than stable so यह stable है already but this is in alpha because there are ongoing changes and there are a lot of things which the developers are doing with this project and वो बहुत अच्छा इसको बनाने की कोशिश कर रहे है इंप्रूफ कर रहे है तो flutter जो है वो definitely something ऐसी चीज है जो कि definitely कुछ सालों में या आप बोल सकते हो कि कुछ महीनों में भी बहुत बड़ा impact create कर सकती है in the field of app development and जब आपके पास इतने सारे और प्लेटफॉर्म से app development करने के लिए like I can say कि आपके पास native app development के अलावा आपके पास ionic है आपके पास क्या आपके पास आपके पास रियक्ट नेटिव है आपके पास phone gap है तो there are a lot of platforms so I'll also talk about why it is कि flutter जो है वो बाकि उसे कैसे different है तो सबसे पहली मैं आपको चीज बताता हूं कि जो flutter है उसको back करने के लिए google है उसके पीछे और दूसरी बात यह है कि मैं आपको अगर यहां पर दिखाऊं कि why flutter तो आपको यहां पर frequently asked question में आपको सब कुछ मिल जाता है कि आपको यहां पर सारी detail में कि क्यों different है तो मैं आपको बता जाता हूं मेरे को क्या समझ आया और मुझे क्या लगता है तो flutter है सबसे पहले तो इसको back कर रहा है google तो आप यह उमीद करकर सकते हो कि आपको हर चीज जो है वो बहुत ही अच्छी मिलने वाली है पूरी जो की complete मिलने वाली है जो सबसे बड़ा factor है जो की flutter को सबसे अलग करता है वो है control सो basically और जो भी platform सो उसमें आपको proper control नहीं मिलता है यानि आपको अगर native कुछ features लगाने है कुछ customization करनी है तो आपको particular जो भी kit है जैसे कि अगर android की kit है या इसकी kit है उसमें ज प्रफेस करते हो जिससे आप उन दोनों को रन करते हो एक single platform के थुरू तो that is very hectic so flutter वो कहीं नहीं आपके लिए solve कर देता है दूसरी बात यह कि flutter जो है उसमें उसका एक सबसे बड़ा advantage जो मुझे समझा रहा है वो है material design यह गूगल बैक कर रहा है और आपको by default material design के लिए सब कुछ stuff बना के दे रहा है so that is very good because you know material design is one of the finest design which is ever created so मुझे लगता है कि material design एक बहुत ही अच्छा concept है app designing के लिए और web designing के लिए भी so flutter उसको use कर रहा है that is a very great thing about flutter so this is the intro part of flutter इसके अलावा भी इसमें बहुत कुछ है so एक चीज़ और में आपको उतायता हूं कि जो language use कर होने वाली है development के लिए वो है Dart Dart एक ऐसी language है जो कि जो उसको भी Google नहीं बनाया है और काफी time पहले बनाया था but अभी Google में जैसे Google का जो AdWords है AdSense है वो सारे platform पे Dart यूज होता है but apart from that अगर हम उसकी बात ना भी करें तो अभी Dart एक बहुत अच्छा language है और आपको सीखने में भी को प्रॉब्लम नहीं होने वाली अगर आपको जावा या सिशार पाती है तो आप यह बहुत सकते हो कि उनका एक इन्हेंस्ट वरजन आपको कि की एक इन्हेंस्ट वीब ड्रॉब्लम नहीं है और आपको जाफ। जाह है और आपको जाफ। आइसर कर्वादिया estoy